लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती।
अभी तो जंग है जारी, अभी हारा नहीं है तू। जो सहले तंज सारे, ऐसा बेचारा नहीं है तू।
अभी तो जंग है जारी, अभी हारा नहीं तू। जो सहले तंज सारे, ऐसा बेचारा नहीं तू। भरोसा रख खुदा पे और अपने हौसलों पे, तुझे तो चाँद बनना है, कोई तारा नहीं तू। करेंगे वो जो करना है, जो चाहेंगे वो होगा। ये अब तू ठान ले, तकदीर से भी बोल के रख। कसौटी वक्त की है, हौसलों को तोल के रख। जोड़ना है तुझे ऊँचा, परों को खोल के रख। कसौटी वक्त की है, हौसलों।
Good evening all of you. आप सभी को BIHTA competitive classes के यूट्यूब चैनल पे मैं स्वागत करता हूं। और आज आपके लिए ज्योग्राफी स्पेशल सीरीज 15 जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो आप सभी देखें और अगर नए हैं तो पहले क्लास को सब्सक्राइब करें और सभी लोग मिलकर अभी क्लास को शेयर करें और सभी लोग जो है वो लाइव चैट में जो है सभी आंसर का आंसर, सभी क्वेश्चन का आंसर कमेंट करें। इससे आप सभी का पूरा क्लास जो है वो अच्छा से समझ में आएगा, आपको पता चलेगा कि हम कितने बेहतर कर रहे हैं। तो इस तरह से आप सभी लोग करते रहें। आपके लिए काफ़ी अच्छा से अच्छा क्वेश्चन इस चैनल पे ला रहा हूं ताकि आप बेहतर कर सके। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी जो है क्लास को सही ढंग से फॉलो कर रहे हैं। जो लोग भी लाइव चैट से नहीं जुड़े हैं सभी लोग जुड़े, इससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा। आप अपने आप को आंक सकते हैं कि हम कितना बेहतर कर रहे हैं, हमको कितना मेहनत करने की ज़रूरत है। तो इस तरह से आप सभी जो है वो स्टार्ट करें। तो सभी लोग पहले जुड़े, पहले सभी लोग जो है वो क्लास को शेयर करें। एक मिनट तक जो है हो सके क्लास को शेयर करते रहें सभी लोग सभी जगह, और सभी लोगों को जोड़े इससे, ताकि जो है सभी लोग लाइव चैट में आए और इससे काफ़ी फ़ायदा होगा। सभी लोग रहेंगे, सभी लोग सभी क्वेश्चन का आंसर कमेंट करें। तो सब लोग शेयर करें। और आते हैं हम लोग आज की जो महत्वपूर्ण क्वेश्चन है उसको देखते हैं। तो इससे पहले हम लोग जो है वो पर्वत देख चुके हैं, आज जो है वो पठार से रिलेटेड क्वेश्चन लाए हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो आइए चलते हैं आज के एक नंबर क्वेश्चन पे। तो सभी लोग रेडी हैं? तो रेडी हो जाएं, जो जो लोग भी रेडी नहीं है पहले रेडी होएं। और जो है वो अगला पंद्रह क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है, तो सभी लोग इसका आंसर करें। तो आज का एक नंबर प्रश्न है, एक नंबर प्रश्न है कि भारत के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पे पर्वत है, यानी कि भारत के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पर पर्वत हैं। तो ध्यान रखिएगा, ये भारत से रिलेटेड आपका क्वेश्चन है कि भारत के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पर पर्वत हैं। तो आपका एक नंबर ऑप्शन है 29%, सेकेंड है 28%, थर्ड है 43%, डी इनमें से कोई नहीं। तो भारत के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पे पर्वत हैं, तो ध्यान रखिएगा इसका आंसर हो जाएगा, सभी लोग करें, सभी लोग जो है इसका आंसर करें, नहीं पता है फिर भी आंसर करें। इससे क्या होगा कि आपका जो भी हेजिटेशन है वो दूर हो जाएगा और आप धीरे-धीरे बेहतर कर सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका एक नंबर 29%, यानी कि भारत के 29% भाग पे जो है वो आपका पर्वत है। तो ये ध्यान रखेंगे आप सभी। अगले प्रश्न पे चलते हैं। दो नंबर प्रश्न है कि भारत के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पे पठार है। तो अभी हम लोग देखें एक नंबर क्वेश्चन में कि 29% क्षेत्रफल पे जो है वो पर्वत है, तो कितने परसेंट क्षेत्रफल पे पठार है। एक नंबर ऑप्शन है आपका 29, दो नंबर है 28, तीन नंबर है 43 और डी नंबर इनमें से कोई नहीं। तो कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पे पठार हैं, तो इसका आंसर जो है पहले आप सभी लोग करें, समय देता हूं ताकि आप जो है अच्छा से क्वेश्चन को समझे, उसके बाद आंसर करें। इससे काफ़ी जो है वो आपका क्वेश्चन क्लियर हो जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका बी नंबर 28%। 28% क्षेत्रफल पे जो है वो भारत में पठार का विस्तार है। तो तीनों क्लियर, दो क्लियर हुआ। तीसरा क्वेश्चन है आपके लिए कि भारत के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पे मैदान है। तो भारत के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पे मैदान है, देखिए मैं एक तरह से जो है वो ऐसा क्वेश्चन लाता हूं ताकि आपका पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर कर दूं। तो तीन टाइप के क्वेश्चन यहाँ से उठते हैं, कितना जो है पठार है, कितना क्षेत्रफल, कितना पर्वत है और कितना मैदान है। तो जो है वो तीनों एक जगह ला दिया ताकि आपका पूरा कंफ्यूजन ही दूर हो जाए और इस टाइप के क्वेश्चन अगर एग्जाम में पूछे तो आपसे ना छूटे। तो भारत के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पे मैदान है, ऑप्शन है एक नंबर 29, बी नंबर है 28, सी नंबर है 43 और डी इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखेंगे आपका 43% क्षेत्रफल पे जो है वो मैदान है, तो 43% पे मैदान है, 29% पे पर्वत है और 28% पे पठार है। तो तीनों आपका क्लियर हो गया है। अगले प्रश्न पे चलते हैं <clears throat> कि निम्न में कौन अंतरा पर्वतीय पठार है। काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है पठार से, अंतरा पर्वतीय पठार है। तो ध्यान रखेंगे पठार जो होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं।
पटल विरूपणी पठार, ज्वालामुखी या लावा पठार और तीसरा होता है अपर्दित पठार। तो पठार तीन प्रकार के होते हैं, ध्यान रखेंगे, पटल विरूपणी, ज्वालामुखी पठार या फिर तीन नंबर अपर्दित, अपर्दित या घर्षित पठार। तो पटल विरूपणी पठार जो होते हैं वो भी आपके दो प्रकार के होते हैं। एक जो होते हैं वो अंतरा पर्वतीय पठार होते हैं और दूसरा जो होते हैं वो पर्वत पदीय पठार होते हैं। तो अंतरा पर्वतीय पठार जो होते हैं वो ध्यान रखेंगे कि अंतरा पर्वतीय पठार में क्या होता है कि जब दो पर्वत उठते हैं तो उसके वजह से बीच वाला भाग जो ऊपर उठ जाता है उसी से जो पठार का निर्माण होता है वही अंतरा पर्वतीय पठार कहलाता है। जैसे मानते हैं कि ये एक आपका पर्वत है और ये बीच में जो है कोई भाग है और उसके बाद फिर यहाँ से जो है वो आपका कोई पर्वत है, तो इस तरह से जो है ये बीच वाला जो भाग हुआ यही आपका जो ऊपर उठ जाता है दोनों पर्वत के उठने के क्रम में, तो यही आपका अंतरा पर्वतीय पठार कहलाता है, ध्यान रखेंगे। तो बीच वाला भाग अगर ऊपर उठ रहा है यही अंतरा पर्वतीय पठार हो जाता है, यानी कि दो पर्वतों के उठने के क्रम में जब बीच वाले भाग उठते हैं तो इसी को अंतरा पर्वतीय पठार कहते हैं। यहाँ से क्वेश्चन कह रहा है कि इनमें से कौन अंतरा पर्वतीय पठार है, तो ऑप्शन है आपका, अभी तो इसका सभी लोग आंसर सही करेंगे क्योंकि जो है ये क्वेश्चन हम आपको जो है गलत कराने के लिए नहीं सही कराने के लिए ही लाया था, ताकि जो है वो आपका पूरा क्लियर हो जाए। तो ये जो भी आपका है, चाहे वो तिब्बत की पठार है, फिर जो है वो गोबी की पठार है, बोलीविया की पठार है, मैक्सिको की पठार है, कोलंबिया का पठार, ईरान के पठार, यानी कि ये सभी जो हैं वो अंतरा पर्वतीय पठार के उदाहरण हैं। यानी कि ये जो भी पठार का निर्माण हुआ है ये दो पर्वतों के बीच के भाग ऊपर उठने की वजह से हुआ है, तो ये सभी पठार अंतरा पर्वतीय पठार के ही उदाहरण है। तो उम्मीद करता हूँ कि आप सभी को बेहतर ढंग से समझ में आ गया होगा। अगर नहीं भी समझ में आया तो आप कमेंट करके बताएंगे, नेक्स्ट क्लास में फिर से मैं उसे क्लियर करूंगा। तो इस तरह से आप सभी करते रहें। जो भी क्वेश्चन लाता हूं मैं कॉन्सेप्ट बेसिस क्वेश्चन लाता हूं और उस क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट क्लियर करता हूं ताकि आपके लिए जो है आसान हो और आप सही ढंग से इसे सीख सकें। अगला क्वेश्चन है पर्वत पदीय पठार कौन है। तो अभी हम लोग देखें कि अंतरा पर्वतीय पठार और दूसरा होता है पर्वत पदीय पठार। जैसे पटल विरूपणी दो प्रकार के हुए, अंतरा पर्वतीय पठार और दूसरा है पर्वत पदीय पठार। तो अंतरा पर्वतीय पठार में हम लोग देखें कि जब दो पर्वतों के बीच की भूमि जब बीच ऊपर उठ जाते हैं तो उसी को अंतरा पर्वतीय पठार कहते हैं। लेकिन पर्वत पदीय पठार जो होते हैं वो ध्यान रखेंगे कि इसमें क्या होता है पर्वत पदीय पठार में कि जब एक पर्वत ऊपर उठती है, ध्यान रखेंगे कि उच्च पर्वत जब पर्वत ऊपर उठती है तो उसके उसके नीचे वाला भाग ऊपर उठ जाते हैं, यानी कि उसे पर्वत पदीय पठार कहते हैं। यानी कि उसके तलछट में जो भाग ऊपर उठते हैं उसी को पर्वत पदीय पठार कहते हैं। जैसे मान रहे हैं कि कोई ये पर्वत है, ये ऊपर उठी, तो ये ऊपर उठी तो इसका ये भाग जो होता है तो ये भाग आपका कुछ ऊपर उठता है, तो यही आपका जो भाग ऊपर उठा यही आपका जो है वो पर्वत पदीय पठार के अंतर्गत आ जाते हैं। तो ध्यान रखेंगे कि ये आपका पर्वत पदीय पठार हो जाता है, यानी कि एक पर्वत जब ऊपर उठती है तो उसकी तलछट में जो भूमि ऊपर उठती है उसी को आपका पर्वत पदीय पठार या या फिर जो है इसी को पेडिमोंट की पठार कहा जाता है इंग्लिश में, तो ये ध्यान रखेंगे। तो आपका जो है वो इसका ऑप्शन है एक नंबर पीडमांट की पठार और सेकंड है पेंटागोनिया की पठार। तो पीडमांट की पठार जो है वो उत्तरी अमेरिका में है, ध्यान रखेंगे पीडमांट की पठार उत्तरी अमेरिका में है और इसका निर्माण जो हुआ है वो एपलेशियन पर्वत के ऊपर उठने के कारण हुआ। यानी कि जब एपलेशियन पर्वत ऊपर उठी थी तो उसी के वजह से जो है उसके तलछट में जो भूमि ऊपर उठी उसी से जिस पठार का निर्माण हुआ, हुआ उसे पीडमांट की पठार कहा जाता है। तो ध्यान रखेंगे कि पीडमांट की पठार किस पर्वत के ऊपर उठने के वजह से हुआ, तो यह जो है वो आपका एपलेशियन पर्वत के ऊपर उठने की वजह से हुआ है। तो ध्यान रखेंगे कि पीडमांट की पठार जो है वो उत्तरी अमेरिका में है और इसका निर्माण एपलेशियन पर्वत के ऊपर उठने के क्रम में हुआ था। सेकेंड जो है वो पेंटागोनिया का पठार है। तो पेंटागोनिया की पठार दक्षिणी अमेरिका में है, ध्यान रखेंगे ये दक्षिण अमेरिका में है और यह एंडीज पर्वत के ऊपर उठने की वजह से हुआ। जब एंडीज पर्वत ऊपर उठ रहा था तो उसी क्रम में उसके तलछट में जो पठार का निर्माण हुआ वही आपका पेंटागोनिया का पठार कहलाया। तो ध्यान रखेंगे कि पिडमांट की पठार जो है वो एपलेशियन पर्वत के उठने की वजह से हुआ और पेंटागोनिया का पठार आपका एंडीज पर्वत के ऊपर उठने की वजह से हुआ। पीडमांट की पठार उत्तरी अमेरिका और पेंटागोनिया का पठार दक्षिण अमेरिका, यानी कि इसका दोनों सही है, ए प्लस बी। और ये ध्यान रखेंगे कि ये दोनों पठार जो है वो पर्वत पदीय पठार का उदाहरण है। तो उम्मीद करता हूं कि पूरा जो है वो आपका अंतरा पर्वतीय पठार और पर्वत पदीय पठार क्लियर हो गया होगा। और इसका एग्जाम भी ध्यान रखेंगे आप सभी, क्योंकि एग्जाम में सीधे यही प्रश्न उठाता है कि इनमें से कौन पर्वत पदीय पठार या फिर कौन अंतरा पर्वतीय पठार। तो इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में देखने के लिए मिलते हैं, तो ध्यान रखेंगे। चलते हैं नेक्स्ट, आपके लिए एक लाइन जो कि काफी महत्वपूर्ण है, अपने लक्ष्य के लिए जोशीले और जुनूनी बनिए, विश्वास रखिए परिश्रम का फल सफलता ही है। समझिए कि जो है कह रहा है कि सफलता ही है, यानी कि आपको अपने लक्ष्य के लिए जोशीले और जुनूनी बनना चाहिए और अपने पे विश्वास रखना चाहिए। अगर आप परिश्रम करते हैं, मेहनत करते हैं, तो उसका नतीजा यानी कि उसका नतीजा सफलता ही है, यानी कि आपको कोई नहीं रोक सकता है। तो इसलिए आप सभी जो अपने लक्ष्य के लिए जोशीले और जुनूनी बनिए, विश्वास रखिए, परिश्रम का फल सफलता ही है। तो सफल होना है तो सबसे पहले आपको अपने आप पे विश्वास रखना होगा, अपने लक्ष्य के प्रति आपको जोशीले और जुनूनी बनने होंगे, तभी आप जो है वो कोई भी टारगेट को आप अचीव कर सकते हैं। तो बिल्कुल उम्मीद करता हूं कि आप सभी अपने लक्ष्य के प्रति जो है वो काफ़ी जोशीले और जुनूनी हैं, तभी जाकर आप जो है वो अपने लक्ष्य को हासिल करते हैं, कर सकते हैं। तो इस तरह से आप मेहनत करें, आप जो है वो अपने लक्ष्य के प्रति एकदम सीरियस रहे। मैं बार बार कहता हूं कि अगर आप ठान लेंगे तो दुनिया की कोई भी शक्ति आपको हिला नहीं सकती है।
आप अगर ठान लें कि हमको सफल होना है, हमको ये हासिल करना है, तो दुनिया की कोई शक्ति नहीं है कि आपको रोक सकता है। और इस तरह से जो है गॉड भी आपको साथ देंगे जब आप मेहनत करेंगे। तो यूं ही आप सभी मेहनत करते रहें, आप जो है सफल होंगे। और फिर से मैं एक बार कहूँगा कि जो लोग भी नए हैं, जो लोग भी नए हैं वो सभी लोग क्लास को सब्सक्राइब करें और लाइक शेयर करते रहें। सभी लोग जुड़े जुड़े रहें जो है, और जितने क्वेश्चन मैं दे रहा हूँ सबका आंसर करें। प्रत्येक क्वेश्चन पे मैं जो है वो जितने डाउट होते हैं उसको क्लियर करता हूं। आप सभी लाइव में लाइव चैट से जुड़े और जो भी प्रॉब्लम है बताएं ताकि मैं आपके लिए बेहतर से बेहतर करूं और आपको जो कुछ भी ज़रूरत हो वो मैं आपके लिए लाऊं, अच्छा से अच्छा कंटेंट लाऊं। आप सभी का एक काम है कि जो है वो आप अच्छा से देखें, पीछे की वीडियो को जो है वो रिकॉल करते रहें और साथ साथ जितना हो सके क्लास को शेयर करें, तो शेयर करते रहें। और मेरा जो काम है वो आपके लिए प्रतिदिन अच्छा से अच्छा क्वेश्चन लाना, तो ये मैं करते रहूँगा। चलिए नेक्स्ट प्रश्न है कि ज्वालामुखी पठार है। तो अभी जो है क्वेश्चन आया कि ज्वालामुखी पठार कौन है, तो काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि ज्वालामुखी पठार, जैसे हम लोग देखे थे ज्वालामुखी पर्वत भी या जो है लावा पर्वत, तो ये ज्वालामुखी पठार है। जब होता क्या है कि भूमि के अंदर से जब मैग्मा पृथ्वी के ऊपर आती है तो उसे लावा कहा जाता है और वो लावा दूर दूर तक जो है वो फैल जाती है और ठंडा होने के बाद वह जम जाती है। तो जमने के फलस्वरूप जो पठार जो ऊपर उठने के बाद जिसका निर्माण हुआ तो वो एक पठार का रूप ले लेती है, तो इसी को ज्वालामुखी पठार कहा जाता है, ध्यान रखेंगे। और इस तरह से जो है आपका जो एंट्रिन की पठार है जो कि आयरलैंड में है, ध्यान रखेंगे, ये आपका ज्वालामुखी पठार का उदाहरण है। और भारत का दक्कन का पठार जिसे डेक्कन ट्रैप कहा जाता है, ये दोनों आपका ज्वालामुखी पठार का उदाहरण है, ध्यान रखेंगे। यानी कि इसका आंसर सी नंबर हो जाएगा, ए प्लस बी, एंट्रिन की पठार और दक्कन की पठार, ये दोनों ज्वालामुखी पठार का उदाहरण है। जैसे आप पढ़े होंगे दक्कन की पठार या डेक्कन ट्रैप का निर्माण बेसाल चट्टानों से हुआ है और बेसाल चट्टान आग्नेय चट्टान होता है। ये सारा क्वेश्चन हम लोग पीछे देख चुके हैं। तो इस तरह से ये ध्यान रखना है कि आपका ये दोनों ज्वालामुखी पठार के उदाहरण है, यानी कि ज्वालामुखी उद्गार के तहत इसका निर्माण हुआ है, तो क्लियर हो गया होगा। नेक्स्ट प्रश्न है कि अपर्दित पठार का उदाहरण है, यानी कि अपर्दित पठार इनमें से कौन है। तो ध्यान रखेंगे अपर्दित पठार क्या होता है कि जब उच्च पर्वतीय भाग जो है पे क्या होता है कि बाहर शक्ति है, यानी कि प्रकृति की जो शक्ति है उसके द्वारा लगातार उस पर चोट पहुंचाया जाता है, तो उससे वह अपर्दित हो जाती है, निम्न भूमि में बदल जाती है। तो इस प्रकार जो पठार का रूप ले लेती है उसी को अपर्दित या घर्षित पठार कहा जाता है। यानी कि एक समय वो पर्वत काफ़ी ऊंचा पर्वत था, लेकिन प्रकृति की मार तो हर चीज़ पे पड़ती है, तो उस तरह से उस पर भी पड़ती है। एक समय आता है कि वो पर्वत जो है वो पठार का रूप ले लेती है, तो उसी को अपर्दित पठार या घर्षित पठार कहा जाता है। आपका एक नंबर ऑप्शन है मैसूर का पठार, सेकेंड है रांची का पठार, तीसरा है पोतवार का पठार, चौथा है मेघालय का पठार, पांचवा है विंध्य का पठार। तो ये सभी आपका अपर्दित पठार है, ध्यान रखेंगे, ये सभी आपका अपर्दित पठार है, ये ध्यान रखना है आपको। अगर हम मैसूर की पठार की बात करते हैं तो ये कर्नाटक में है, रांची का पठार रांची में है, पोतवार का पठार आपका पाकिस्तान में है, ध्यान रखेंगे रखेंगे, काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पोतवार का पठार पाकिस्तान, मेघालय की पठार मेघालय और विंध्य का पठार भी आपका भारत में है। तो इस तरह से जो है ये सारे पॉइंट को आप ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा पठार कौन है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि विश्व के सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा पठार कौन है। तो ध्यान रखेंगे इसका <clears throat> आंसर क्या होगा। आप सभी से उम्मीद करता हूं कि इसका सही आंसर करेंगे। तो पहले आप सभी करें इसका आंसर। एक नंबर ऑप्शन है तिब्बत का पठार, बी नंबर है रांची का पठार, सी नंबर है पोतवार का पठार और डी नंबर मेघालय का पठार। तो विश्व का सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा पठार कौन है? तो लगभग लोगों से इसका आंसर सही आना चाहिए। आपका इसका आंसर हो जाएगा तिब्बत का पठार, यानी कि तिब्बत की पठार जो है सबसे ऊंचा और सबसे लंबा है, सबसे बड़ा है। तो ध्यान रखेंगे इसका विस्तार 12 लाख वर्ग किलोमीटर है और इसकी ऊंचाई औसतन 6000 मीटर है। तो इस तरह से इसका आंसर तिब्बत की पठार हो जाएगी। अगले प्रश्न पे चलते हैं कि संसार का छत, रूफ ऑफ द वर्ल्ड किसे कहते हैं? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एकदम वीवीआई क्वेश्चन है, इसे अंडरलाइन करेंगे आप सभी। संसार की छत, रूफ ऑफ द वर्ल्ड किसे का किसे कहते हैं? लगभग एग्जाम में आज तक कितनों बार ये क्वेश्चन आ चुका है कि संसार की छत यानी कि रूफ ऑफ द वर्ल्ड किसे कहते हैं। ऑप्शन नंबर एक है तिब्बत की पठार, बी नंबर है रांची की पठार, सी नंबर पोतवार की पठार और डी नंबर मेघालय की पठार। तो रूफ ऑफ द वर्ल्ड किसे कहते हैं? तो इसका आंसर जो है आप सभी से उम्मीद करता हूं कि सभी लोग सही करेंगे, बिल्कुल कीजिए भी। तो इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा तिब्बत का पठार। तो रूफ ऑफ द वर्ल्ड तिब्बत का पठार को कहा जाता है, यानी कि संसार की छत इसे ही कहा जाता है। तो ये ध्यान रखेंगे। अगले प्रश्न पे चलते हैं हम लोग। तो कह रहा है कि पठार पर स्थित नगर कौन है? काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एग्जाम में जो है कभी-कभी देखने के लिए मिल जाता है कि पठार पर स्थित नगर कौन है। तो एक नंबर ऑप्शन है बुखारेस्ट, बी नंबर है मेड्रिड, सी नंबर है जामनगर और डी नंबर सिंगापुर। तो पठार पर स्थित नगर है, तो आप सभी कमेंट करें, ना भी पता है तो तुक्का जरूर लगाएं, लेकिन आप आंसर जरूर करें। जितने लोग जो है वो लाइव चैट में जुड़े हैं सभी लोग जो है इसका आंसर करें, तुक्का ही सही लेकिन जो है वो आंसर करना है। तो इसका आंसर हो जाएगा पट, ये पठार पर स्थित नगर जो है वो मेड्रिड है, ध्यान रखेंगे। ये मेसेटा का पठार यहीं पर है और उसी उसका क्षेत्रफल बहुत ज़्यादा है, तो मेड्रिड जो है वो पठार पर स्थित नगर कहा जाता है, इसे ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्न में कौन गलत है? तिब्बत का पठार, इसमें चुनना है कि तिब्बत के पठार के संबंध में जो है वो कौन गलत है। तो सबसे पहले कह रहा है एक नंबर पॉइंट, आप लोग पढ़ लेंगे अच्छा से इस क्वेश्चन का तभी आंसर करेंगे, जल्दबाजी में आंसर नहीं करेंगे, क्योंकि जल्दबाजी में अगर आप आंसर करते हैं तो फिर गलत हो जाता है, तो ऐसा नहीं करना है। कह रहा है एक नंबर ऑप्शन में कि ऊंचाई 6000 मीटर, यानी कि तिब्बत की पठार की ऊंचाई 6000 मीटर है, तो बिल्कुल सही है, इसकी ऊंचाई 6000 मीटर है। इसका विस्तार 12 लाख वर्ग किलोमीटर में है, ये भी आपका सही है, इसका विस्तार जो है वो 12 लाख वर्ग किलोमीटर है। तीसरा पॉइंट कह रहा है कि इसका निर्माण कुनलुन पर्वत और हिमालय के बीच के भाग के ऊपर उठने पर हुआ है। तो अभी हम लोग देखे थे पीछे वाला प्रश्न कि जब अंतरा पर्वतीय पठार पढ़ रहे थे तो अंतरा पर्वतीय पठार में क्या होता था कि जब दो पर्वत उठती है तो उसके बीच वाला भाग जब उठ जाती है तो उसी को आपका अंतरा पर्वतीय पठार कहा जाता है। और तिब्बत की पठार अंतरा पर्वतीय पठार का ही उदाहरण है, पहला, पहले हम लोग क्वेश्चन में देख चुके हैं। तो तिब्बत की पठार आपका अंतरा पर्वतीय पठार का उदाहरण है। तो कह रहे हैं कि इसका निर्माण कुनलुन पर्वत और हिमालय के बीच के भाग ऊपर उठने से हुआ, यानी कि मानते हैं कि ये कुनलुन पर्वत है, ठीक है, और आपका ये बीच वाला भाग है और यहाँ से हिमालय वाला भाग है, तो ये हिमालय उठ गया, तो आपका जो है ये बीच वाला भाग जो, जो कुछ भी हुआ तो यही आपका जो है वो ध्यान रखेंगे तिब्बत की पठार बन गई, यानी कि ये आपका कुनलुन पर्वत हो गया और ये आपका हिमालय पर्वत हो गया। तो कुनलुन पर्वत और हिमालय पर्वत के बीच के जो भाग ऊपर उठा इसी को तिब्बत की पठार कहा जाता है, यानी कि ये भी सही है आपका, इसका निर्माण हिमालय और कुनलुन के बीच के भाग के ऊपर उठने से हुआ। विश्व के सबसे ऊंचा और सबसे छोटा पठार है, तो विश्व के सबसे ऊंचा तो है लेकिन ये सबसे छोटा नहीं है, विश्व का सबसे बड़ा पठार है आपका, तो ध्यान रखेंगे इसका गलत आंसर डी नंबर है, यानी कि विश्व का सबसे ऊंचा और सबसे बड़ा पठार जो है वो तिब्बत की पठार है। तो उम्मीद करता हूं कि पूरा तिब्बत के पठार का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा। अगले प्रश्न पे हम लोग चलते हैं। बारह नंबर क्वेश्चन है कि सही नहीं है, इसका आंसर आपको करना है। क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सही नहीं है, आप जो है वो कर सकते हैं। एक नंबर ऑप्शन है मेसेटा का पठार ऑस्ट्रेलिया, सेकेंड है ग्रेट बेसिन का पठार उत्तरी अमेरिका, थर्ड है शान का पठार म्यांमार और फोर्थ है छोटा नागपुर का पठार भारत। तो इसका आंसर करें आप सभी, पढ़े अच्छा से क्वेश्चन को समझे उसके बाद आप आंसर करें। तो एक नंबर ऑप्शन है मेसेटा का पठार, सेकेंड है ग्रेट बेसिन का पठार, तीसरा है शान का पठार और चौथा है छोटा नागपुर का पठार। तो छोटा नागपुर का पठार जो है भारत में है, ये बिल्कुल सही है। सेकेंड शान का पठार म्यांमार, ये भी सही है। आपका ग्रेट बेसिन का पठार उत्तरी अमेरिका, ये भी सही है। लेकिन मेसेटा का पठार जो है वो ऑस्ट्रेलिया में नहीं है, ये ध्यान रखेंगे स्पेन के अंदर है, यानी कि ए नंबर गलत है। मेसेटा का पठार ऑस्ट्रेलिया नहीं स्पेन में है, तो इसका आंसर एक नंबर हो जाएगा। अगला प्रश्न है सही नहीं है, ये भी सेम क्वेश्चन है लेकिन ऑप्शन अलग है, ऐसा नहीं है कि जो है सेम ऑप्शन है, लेकिन क्वेश्चन सेम है, आपको चुनना है। देखिए इस टाइप के जो क्वेश्चन लाया हूँ मैं, इससे है मेरा यही इरादा है कि आपको जो है ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन सिखाया जा सके। भले देखने में लगता है कि तेरह चौदह पंद्रह क्वेश्चन मैं लाता हूँ, लेकिन आपके लिए कितना क्वेश्चन लाता हूँ कि जो है वो अगर आप ढंग से इसे फॉलो करेंगे, अच्छे से फॉलो करेंगे, हर पॉइंट पे ध्यान देंगे, हर जो कुछ भी मैं बोलता हूँ उसको ध्यान से सुनेंगे, तो इससे आपको लगेगा कि मैं कितना सीखता हूँ। तो बिल्कुल आप सभी ऐसा करें। कह रहा है एक नंबर में कौन सही नहीं है। एक नंबर है आपका कि यूनान का पठार, यूनान का पठार चीन, तो ध्यान रखिएगा ये यूनान की पठार चीन। सेकेंड है कोलंबिया की पठार दक्षिण अमेरिका। तीन नंबर है कोलोराडो की पठार यूएसए और चौथा है मंगोलिया पठार तुर्की। तो यूनान की पठार चीन, ये आपका सही है, ध्यान रखेंगे। सेकेंड है कोलंबिया का पठार उत्तरी अमेरिका, ये भी सही है। तीसरा है कोलोराडो के पठार यूएसए, ये भी सही है। मंगोलिया की पठार आपका तुर्की में नहीं है, ये गलत दिया है। मंगोलिया का पठार ये आपका जो है वो चीन में है, ध्यान रखिएगा। काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि मंगोलिया की पठार कहाँ है, तो ये चीन में है, ध्यान रखना आपको। मंगोलिया की पठार उत्तरी मध्य चीन के अंदर है। अगला प्रश्न है फोर्टीन नंबर प्रश्न और लास्ट क्वेश्चन है आपके लिए कि सही नहीं है, सही नहीं है, सेम क्वेश्चन है लेकिन आंसर सही नहीं है, तो आप वही नहीं जो है आंसर कर देंगे, उसका डी था तो इसका भी डी होगा, कोई ज़रूरी नहीं है। बाकी तो आप सभी जो है वो काफ़ी तेज हैं, आप सभी सही आंसर करेंगे ही, और बिल्कुल तेज रहना भी चाहिए। आप हैं स्टूडेंट BIHTA competitive classes के, तो आपको तो तेज बनना पड़ेगा, तेज नहीं रहेंगे तो फिर आपको BIHTA कॉम्पिटिटिव क्लास को छोड़ना पड़ेगा, आप फॉलो नहीं कर सकते हैं। अगर आप तेज हैं तभी इसे फॉलो कर सकते हैं। तो बिल्कुल मेरे यहाँ मेरे क्लास को जो लोग फॉलो कर रहे हैं वो सभी लोग जो है काफ़ी टैलेंटेड हैं, और आपसे उम्मीद भी करता हूं कि आप सभी सही आंसर करेंगे, और क्योंकि जो है आप सभी में काबिलियत है तो काबिल बने, आप में काबिलियत रहे, आप जो है वो सही आंसर करें। सही नहीं है, एक नंबर ऑप्शन है चियापास की पठार मैक्सिको, सेकेंड है अनातोलिया की पठार तुर्की, थर्ड है ग्रीनलैंड की पठार यूएसए, और फोर्थ है मालवा की पठार जो है उत्तर प्रदेश भारत। तो ध्यान रखेंगे इसका एक नंबर सही आंसर है चियापास की पठार मैक्सिको में है, अनातोलिया की पठार तुर्की में है, ग्रीनलैंड की पठार यूएसए, और मालवा का पठार ये आपका जो है वो गलत है, ध्यान रखेंगे ये उत्तर प्रदेश में नहीं है, ये मध्य प्रदेश में है। तो ध्यान रखेंगे उत्तर प्रदेश नहीं बल्कि मध्य प्रदेश में मालवा की पठार है। तो आज के चौदह महत्वपूर्ण क्वेश्चन तो इस तरह से जो है वो सही आंसर जो है डी नंबर, तो ध्यान रखेंगे चौदह महत्वपूर्ण क्वेश्चन, और इस क्वेश्चन से जो है आपका पूरा पठार क्लियर हो गया होगा। तो बिल्कुल ऐसे ही आप धीरे धीरे जो है वो अपने हर चैप्टर को क्लियर कर रहे हैं, इससे आपको काफ़ी फायदा हो जाएगा। सवाल हमारा जवाब आपका, मैं एक बार स्वागत करता हूं आप सभी को। और इसका क्वेश्चन है कि महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत किसने दिया था। इसका पूरा कॉन्सेप्ट हम लोग पीछे के क्लास में देख लिए हैं, अगर जो लोग पीछे के वीडियो नहीं देखें तो उसे देखें। महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत अल्फ्रेड वेगनर साहब ने नाइन उन्नीस सौ बारह में, नाइनटीन ट्वेल्व में जो है वो अल्फ्रेड वेगनर ने महाद्वीपीय विस्थापन का सिद्धांत दिया था, ध्यान रखेंगे, जो कि जर्मनी के एक मौसम वैज्ञानिक थे। तो इस तरह से इसका आंसर बी नंबर हो जाएगा, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है आपके लिए आज के लिए कि यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है, इसमें से कौन जो है यूरोप की एक पर्वत श्रृंखला है। तो इसका आंसर आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर करें। यहीं तक फिर जो है मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। इस बीच आप सभी जो है इस वीडियो को फिर से एक दो बार जो है वो रिकॉल करें, इससे आपका पूरा क्लियर हो जाएगा। क्योंकि आप एक बार इसका आंसर कर लिए, जब दोबारा और तिबारा देखेंगे तो देखिएगा ये पूरा क्वेश्चन आपके माइंड में चला जाएगा और आप एग्जाम को क्रैक करेंगे। तो जो है वो देखें और फॉलो करें और शेयर करते रहें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।